हेलो स्टूडेंट्स, तो बहुत सारे कवि और लेखकों के बारे में हम जान तो रहे हैं, लेकिन एक चीज़ ये ध्यान रखिएगा कि ये आप किस प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, definitesuccesspathshala में, और मैं आपकी हिंदी एजुकेटर रूपाली वर्मा आपको इन सभी कवि और लेखकों के बारे में जानकारी दे रही हूँ, जो कहीं ना कहीं आपके लिए काफ़ी जो है कारगर साबित होने वाली है। ठीक है, तो आज भी हम ऐसे ही एक कवि लेकर आए हैं। नाम सुना होगा, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है क्योंकि काफ़ी फेमस रहे हैं ये। नाम आप देख रहे हैं काका कालेलकर, जैसे इनकी पिक्चर दी हुई है, बहुत फेमस रहे। इवन इन्होंने टीवी वगैरह पर भी काफ़ी कवि सम्मेलनों में पार्ट लिया हुआ है, तो जिनको मैंने देखा हुआ है। चलिए देखते हैं इनका नाम। पहले एक छोटा सा इंट्रो देख रहे हैं। नाम है काका कालेलकर, अन्य नाम है दत्तात्रेय बालकृष्ण कालेलकर, काका साहब आचार्य कालेलकर। ठीक है, तो ये इनके कई और नाम हैं। इनका जन्म हुआ है एक दिसंबर अठारह सौ पिचासी में। कब हुआ? 1885 में। जन्म स्थान रहा सतारा, मुंबई। ठीक है, मृत्यु रही 21 अगस्त 1981 यानी कि 1981 में। मृत्यु स्थान रहा नई दिल्ली। पेशा इनका रहा लेखक रहे, पत्रकार रहे, स्वतंत्रता सेनानी भी रहे और गुजरात विद्यापीठ के कुलपति भी रहे। तो मतलब काफी कार्य किया, लेखक तो रहे ही। अब जैसे मैंने बताया बहुत सारे लेखक जो हैं वो पत्रकारिता के क्षेत्र में भी आए, और ये जो भी एक स्वतंत्रता संग्राम के आसपास जो भी कवि लेखक रहते हैं वो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट जो है हमारे स्वतंत्रता संग्राम से जुड़े ही जुड़े, इसलिए स्वतंत्रता सेनानी भी रहे और गुजरात विद्यापीठ के कुलपति भी रहे। अब आ जाते हैं इनकी कुछ प्रमुख रचनाओं। वैसे तो अभी इनकी हम बहुत सारी रचनाओं को देखने वाले हैं, लेकिन जो बहुत ज़्यादा फेमस हुई उन रचनाओं को देखते हैं। निष्ठा मूर्ति कस्तूरबा, संस्मरण यात्रा, सर्वोदय हिमालय प्रवास, लोकमाता, उस पार के पड़ोसी, जीवन लीला, बापू की झांकियां, जीवन का काव्य। तो ये उनकी कुछ जो है प्रमुख रचनाएं हैं जो काफ़ी फेमस हुई। भाषा, किस किन भाषाओं में इन्होंने लिखा हुआ है? हिंदी, अंग्रेजी, मराठी, गुजराती, बांग्ला। अब मानिए कि अगर उनको इतनी भाषाएं आती हैं तो लेखन कार्य भी उन्होंने इतनी ही भाषाओं में किया होगा। तो यानी इनके द्वारा साहित्य को जो देन है वो बहुत वृहत होगी। हम्म अब आते हैं शैली। अब इन्होंने किन किन शैली में लिखा, लिखते समय मतलब उन्होंने किस किस तरह की शैलियों को अपनाया है। इन्होंने वर्णात्मक शैली, विवेचनात्मक शैली, आत्मकथ्यात्मक शैलियों की प्रमुखता दी है। यानी कि किसी भी टॉपिक को पूरी तरीके से एक्सप्लेन करके चीज़ों को लिखना और उस लेखन में अपने आप को शामिल करना, ये इनकी महारत रही है। अब आते हैं साहित्य काल। कौन सा साहित्य काल रहा? ये आधुनिक काल के कवि रहे हैं।
संपादन इन्होंने किया। अब चूंकि पत्रकार रहे हैं तो किसी ना किसी पत्र पत्रिका का संपादन तो किया होगा, तो इन्होंने नवजीवन जो कि एक गुजराती पत्र है उसका संपादन किया था। अब इन्हें पुरस्कार मिले, अपने इस साहित्य के योगदान के लिए इन्हें बहुत सारे पुरस्कार प्राप्त हुए, जिसमें है इनके साहित्य अकादमी पुरस्कार सन उन्नीस सौ चौंसठ में और पद्म विभूषण सन उन्नीस सौ उनहत्तर में प्राप्त हुआ है। चलिए अब इन्हीं का जीवन परिचय हम पूरी तरीके से डिटेल में देखते हैं कि क्या-क्या हुआ। काका कालेलकर का जन्म सन अठारह सौ पिचासी यानी कि 1885 में महाराष्ट्र के सतारा जिले में हुआ था। मातृभाषा मराठी के अलावा हिंदी, गुजराती, बांग्ला, अंग्रेजी आदि भाषाओं पे इनका अच्छा अधिकार था। तो ऐसा देखिए होता है ना, एक अपने अंदर से इच्छा होती है, तो इनके अंदर वो इच्छा थी कि ये सारी भाषाओं को जाने समझें। उन्होंने बखूबी इन भाषाओं को पढ़ा और जाना और इस पर अपना अधिकार जमाया, यानी कि अच्छे से इन्हें सीखा और उनमें लेखन कार्य भी किया। जिन राष्ट्रीय नेताओं और महापुरुषों ने राष्ट्रभाषा के प्रचार प्रसार कार्य में विशेष दिलचस्पी ली, उनकी प्रथम पंक्ति में काका कालेलकर का नाम आता है। यानी कि जो उन्होंने बताया ना कि हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने का एक अभियान चला था, लेकिन राष्ट्रभाषा तो नहीं बन पाई, राजभाषा जरूर बनी हिंदी। तो इसमें बहुत सारे लोगों ने जो है जो है संघर्ष किया कि किसी भी तरीके से हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाया जाए, तो उसमें काका कालेलकर जी ने प्रथम योगदान दिया। हम्म बहुत ज्यादा इनका नाम आता है उसमें। उन्होंने राष्ट्रभाषा के प्रचार और राष्ट्रीय कार्यक्रम के अंतर्गत माना जाता है, यानी कि इन्होंने इतने सारे कार्यक्रम, इतने सारे लोगों को उत्साहित करने का काम किया। दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा के सन 1938 के अधिवेशन में भाषण करते हुए काका कालेलकर ने कहा था, हमारा राष्ट्रभाषा प्रचार एक राष्ट्रीय कार्यक्रम है। हिंदी के अलावा गुजराती में भी कालेलकर ने स्तुत्य कार्य किया है। तो मतलब जब इतने सारी उन्हें भाषाएं आती हैं तो उन सभी भाषाओं में किसी ना किसी तरीके से इन्होंने लेखन कार्य किया ही है। काका कालेलकर का अभी जीवन परिचय ही चल रहा है। कालेलकर को महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ ठाकुर और टंडन जी के निकट संपर्क में आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। टंडन जी मतलब लाल आ, आ, क्या कहते हैं, लालजी टंडन, ठीक है। गांधी जी के नेतृत्व में जितने भी आंदोलन हुए, काका कालेलकर ने सब में भाग लिया। उन्होंने अपने जीवन के पांच वर्ष कैद में भी बिताए। भाई अंग्रेजों द्वारा कैद कर लिया जाता था, हम सभी को पता है, तो उन्हें भी अंग्रेजों द्वारा कैद की करके रखा गया। काका कालेलकर दो बार राज्यसभा के सदस्य रहे। जब भारत आज़ाद हो गया उसके बाद राज्यसभा के सदस्य रहे दो बार, और सन उन्नीस सौ उनहत्तर में उन्हें पद्म विभूषण की उपाधि से सम्मानित किया गया। फिर 21 अगस्त 1981 को उनका स्वर्गवास हो गया। तो ये उनका जीवन यहाँ पर 1981 में समाप्त हो गया।
चलिए अब हम देखने वाले हैं काका कालेलकर की कुछ रचनाएं। ठीक है, अभी तो कुछ देखी, कुछ और देख लेते हैं। देखिए क्या है, मराठी भाषा आ भाषी का, काका साहब ने अपनी अधिकतर रचनाएं गुजराती में लिखी हैं। देखिए खुद उनकी मातृभाषा मराठी है, लेकिन ज्यादातर लेखन कार्य उन्होंने किसमें किया है, गुजराती में किया है। संस्मरण, यात्रा, सर्वोदय, हिमालय प्रवास, लोकमाता, उसके पार पड़ोसी, जीवन लीला, बापू की झांकियां, जीवन का काव्य विशेष रूप से उल्लेखनीय रहे। तो ये उनके जो हैं जो ज़्यादा फेमस हुए वो सारे। काका कालेलकर की अन्य रचनाएं हैं। हिंदी के साथ साथ काका कालेलकर ने अन्य भाषाओं में भी लेखन कार्य किया। हिंदी में तो किया, उसके अलावा अन्य भाषाओं में किया। तो सबसे पहले हम देखने जा रहे हैं इनकी गुजराती में जो इन्होंने लेखन कार्य किया है। स्वदेशी धर्म, कालेलकर करना लेखो, हिमालयो प्रवास, जीवन व्यवस्था, पूर्व अफ्रीका नामाम, जीवा जीवनानोम आनंद, जीवत तेरो तेहवारो, मारा संस्मरणों, उगमो मारो देश, उत्तेरे राती दीवारो, ब्रह्म देश सानो प्रवास, रखा दवोनो आनंद। ठीक है, तो ये इनकी गुजराती की हैं। फिर आ जाते हैं हिंदी की रचनाएं। क्या दिया है, निष्ठा मूर्ति कस्तूरबा, राष्ट्रीय शिक्षा के आदर्शों का विकास, सहजीवनी की समस्या, सप्त सरिता, हिंदुस्तानी की नीति, बापू की झांकियां, हिमालय की यात्रा, उस पार के पड़ोसी, उत्तर की दीवारें, स्मरण यात्रा, जीवन साहित्य, लोक जीवन, जीवन संस्कृति की बुनियाद, नक्षत्रमाला, जीवन लीली लीली, महात्मा गांधी का स्वदेशी धर्म, राष्ट्रीय शिक्षा का आदर्श। ठीक है, अब आ जाते हैं इनकी मराठी जो इन्होंने रचनाएं लिखी हैं। ये क्या है, स्वामी राम तीर्थ, गीतेचे समाज रचना शास्त्र, जीवंत व्रतोत्सव, ब्रह्मादेशाचा प्रवास, भारत दर्शन, स्मरण यात्रा, उत्तरे कादील भिंटी, हिंद लया गाचा प्रसाद, लोकमाता, लतामचे तांडव, हिमालयतील प्रवास। तो ये इनकी मराठी की रचने रही। हो सकता है मुझे मराठी भाषा आती नहीं, हो सकता है सॉरी अगर मुझे मराठी और गुजराती को प्रोनाउंस करने में थोड़ी तकलीफ हुई हो। ठीक है, नेक्स्ट आ जाते हैं निष्ठा मूर्ति कस्तूरबा में राष्ट्र माता कस्तूरबा के जीवन को जीवन की ऐसी अनेक झलकियां दी गई हैं जो भारतीय नारी के गरिमामय रूप का सुंदर चित्र प्रस्तुत करती है। देखिए महात्मा गांधी के ऊपर तो बहुत सारी पुस्तकें लिखी गई, लेकिन कस्तूरबा गांधी भी उनके साथ हमेशा रही, तो उन पर भी कुछ पुस्तकें लिखी गई। उसी में इन्होंने जो निष्ठा मूर्ति कस्तूरबा जो लिखी है, इसमें कस्तूरबा गांधी जी यानी कि महात्मा गांधी की जो पत्नी है उनके बारे में एक जो एक भारतीय सांस्कृतिक नारी होती है जो अपने पति को सपोर्ट जिस तरीके से करती है, उसका यहाँ पर बखूबी परिचय मिलता है। इस पाठ में भारतीय संस्कृति के सफल अध्येता और राष्ट्र प्रेमी काका साहब की उपयुक्त वर्णित अधिकांश साहित्यिक विशेषताओं के दर्शन भी होते हैं। तो ये रहे हमारे काका कालेलकर, जिनके बारे में हमने जाना। तो मैंने भाई इनको पढ़ा तो नहीं है, लेकिन हाँ इनका सुना ज़रूर है इनको। तो काफ़ी इम्प्रेसिव रहे थे जब मैंने इनका नाम सुना था, लेकिन बहुत मज़ेदार, ठीक है। तो अभी कभी मौका मिले आपको तो इनकी कृतियों को एक आध, आपको हिंदी आती है तो आप हिंदी में ही पढ़िएगा तो बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। तो अब मिलेंगे फिर से एक नए कवि और लेखक के साथ में, कहाँ पर? definitesuccess pathshala पे। इसलिए इसको फटाफट लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए। मिलती हूँ अगली बार। Thank you for watching, bye bye.